तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA6 Semester के Geography यानी कि भूगोल के फर्स्ट पेपर के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, आपको कंप्लीट वीडियो जरूर देखना चाहिए यदि आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और ये वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है, आपके एग्जाम में। फिर से सुन लीजिए, सेमेस्टर आपका सिक्स है, सब्जेक्ट आपका Geography यानी भूगोल है, पेपर फर्स्ट है और एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन हैं और इसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे फर्स्ट यूनिट से जुड़े होंगे। इसी तरह आने वाले दिनों में सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, इसी तरह आठ यूनिट जो हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो हम आपको कवर कराएंगे, ठीक है। और जिन भी यूनिवर्सिटियों में एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और मेजर माइनर दोनों टाइप के स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है। जिनका सब्जेक्ट मेजर है उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है, और जिनका माइनर है उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो प्रथम प्रश्न है कि भूगोल का जनक किसे कहा जाता है, यानी फादर ऑफ Geography. तो बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आप सभी अच्छे से जानते भी होंगे। सही उत्तर कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं। फिलहाल इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इरोटोस्थनीज नाम है फादर ऑफ Geography यानी भूगोल के जनक का, ठीक है, नाम है इरोटोस्थनीज, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भूगोल को, आ, भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय निम्न में से किस विद्वान को जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है और इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इरोटोस्थनीज को ही इसका श्रेय या फिर इनको ही मुखिया माना जाता है, ठीक है, इनको ही श्रेय दिया जाता है, इनको ही हेड माना जाता है कि इन्होंने ही जो भूगोल है इसको अध्ययन किया है, इसके बारे में जाना है और इसको शास्त्र के रूप में स्थापित किया है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भूगोल के जियोग्राफिक, ठीक है, जियोग्राफिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, कौन से विद्वान ने किया? तो ये भूगोल को Geography, भाई हिंदी में भूगोल बोला जाता है, इंग्लिश में Geography बोला जाता है। तो इसका जो सर्वप्रथम है प्रयोग किसने किया था, तो इन्होंने ही किया था, यानी फादर ऑफ Geography के जो मतलब कि फादर ऑफ Geography जो है जिनका नाम है इराटोस्थनीज, इन्होंने ही प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है कि Geography के शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल की परिभाषा की गई है, यानी कि जो Geography है इसका शाब्दिक अर्थ के अनुसार भूगोल की जो परिभाषा कौन सी सही है इन ऑप्शनों में से। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दी क्वेश्चन मतलब कि ऑप्शन देंगे, जो सही उत्तर होगा उसे आपको टिक करना होगा। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो है पहला कि भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है, यानी कि भूगोल वो विज्ञान है जो पृथ्वी जो पूरी है इस पे जो भी जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी का अध्ययन कराता है, वो चाहे पहाड़ हो, चाहे वो हिमालय हो, चाहे वो नदी हो, चाहे वो समुद्र हो, चाहे वो झील हो, कुछ भी हो, यानी पृथ्वी पर जो धरातल यानी कि जो स्ट्रॉन्ग चीज़ें हैं, ठीक है, उनका ये परिचय और उनका ये अध्ययन कराता है और इसके अंतर्गत इस सभी चीज़ों की जानकारी ली जाती है। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है कि भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान कौन सा, कौन मतलब कौन है या फिर कौन सा है? ये जो सेंटेंस है, ये जो लाइन है, वो किस विद्वान ने कही है? ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये जो भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है भूगोल, ये जो परिभाषा है ये वेरेनियस ने दी है, इसलिए सही उत्तर इसका सी हो जाएगा। वेरेनियस एक प्रमुख जो, ठीक है, भूगोल, ठीक है, भौगोलिक हैं और यानी कि ये भूगोलवेत्ता हैं और ये विद्वान भी हैं। अगला प्रश्न है कि भूगोल भूतल का अध्ययन है, ये परिभाषा किस विद्वान ने दी है? तो ये जो दी है वो कांट ने दी है। ठीक है, याद रखेंगे कौन से विद्वान ने, कांट ने। अगला प्रश्न है कि भौगोलिक विचारधाराओं में नवनियतिवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? ठीक है, तो कौन है इसके प्रवर्तक? उनका नाम है, याद रखेंगे, ठीक है, ग्रिफिथ टेलर। ग्रिफिथ टेलर इसके जो हैं वो प्रवर्तक हैं। अगला प्रश्न है कि वर्तमान भूत की कुंजी है, जो करंट समय है ये भूत की कुंजी है, ये बात किस विद्वान ने कही है? तो ये बात जो है वो कही है जेम्स हट्टन ने, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा बी नंबर। अगला प्रश्न है कि स्थूल रूप संरचना पराक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, ये कथन किस विद्वान का है? तो ये जो कथन है वो डब्ल्यू एम डेविस का है, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि यदि इतिहास यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे फिर से, यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता तो भूगोल कहाँ का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है, ये कथन निम्नलिखित में से कौन से विद्वान ने कही है? तो उनका नाम है कार्ल सावर ने कही है। हालांकि ये बहुत कम आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भू आकृत विज्ञान, ठीक है, का जन्मदाता किसे माना जाता है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ये माना जाता है पेसेल को, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि रुको और जाओ नियतवाद की विचारधारा के प्रतिपादक कौन विद्वान हैं? ठीक है, तो उनका नाम है ग्रिफिथ टेलर, डी नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भूगोल को, ठीक है, भूगोल को मानव परिस्थितियों, ठीक है, पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषा देने वाला विद्वान कौन सा है? तो उनका नाम है एच एच बेरोज। अगला कि गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन सा विद्वान है? तो उनका नाम है थेल्स। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, अगला प्रश्न है कि चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर निर्भर है, ये कथन किस विद्वान ने कहा दिया है? ठीक है, तो ये जो कथन है या फिर ये जो पंक्ति है ये जीन ब्रुन्स ने कही है, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि क्षेत्रीय भूगोल, जिसको रीजनल Geography का नाम से जानते हैं, का पिता निम्न में से किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? यानी कि क्षेत्रीय भूगोल का फादर कौन है?
तो क्षेत्रीय भूगोल का फादर यानी कि भूगोलवेत्ता है, उसका नाम है कार्ल रिटर। कौन है? कार्ल रिटर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल का संस्थापक निम्न में से किसको कहा जाता है? तो मानव भूगोल यानी कि ह्यूमन Geography का फादर या फिर संस्थापक क्वेश्चन है, संस्थापक है, ठीक है, संस्थापक किसको माना जाता है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। चलिए बताइए, सही उत्तर इसका हो जाएगा option number C, Carl Ritter को मानव भूगोल यानी कि ह्यूमन Geography का संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाला कारक है कौन सा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी प्रभावित करने वाला कारक है। अक्षांश भी है, समुद्र से दूरी भी है, हिमालय पर्वत भी है। अगला प्रश्न है कि दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो उस प्रदेश का नाम है केरला, यानी केरल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। केरल प्रदेश आपने सुना तो होगा ही नाम, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से पूरे भारत में कितने प्रतिशत वर्षा प्राप्त होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से पूरे भारत में जितने प्रतिशत वर्षा प्राप्त होती है उसकी जो संख्या वो है 90 यानी कि 90 प्रतिशत। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानसून किस भाषा का शब्द है? तो मानसून जो है याद रखेंगे, मानसून जो शब्द है ये अरबी भाषा का है, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी भारत में बहने वाली गर्म हवाओं को क्या कहते हैं? ग्रीष्म ऋतु जब आता है तो उत्तरी भारत में जो हवाएं गर्म गर्म बहती हैं, जो हवाएं गर्म गर्म चलती हैं, तो उसे क्या कहते हैं? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो उसको कहेंगे हम लू बोलते नहीं है। जैसे गर्मी आती है तो लोग आ, मतलब कि जब अप्रैल लास्ट और मई जून का महीना चलता तो गर्म गर्म हवाएं चलती है, तो उसको लू बोला जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उत्तरी पूर्वी मानसून में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है या फिर कहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है? तो तमिलनाडु है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानसून का निर्वर्तन इंगित होता है, तो यहाँ पर आपको सही बताना है कि कौन-कौन से सही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही है वो 1 2 3, ये तीनों सही, क्योंकि साफ आकाश से, बंगाल की खाड़ी से अधिक दाब परिस्थिति से, अवतल पर तापमान के बढ़ने से, इसलिए प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए भी सही, दो भी सही, तीन भी, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन है कि निम्न राज्यों में से किस राज्य में औसत वार्षिक वर्षा अधिक प्राप्त होती है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केरल में, ठीक है। अगला है कि भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून की सामान्यता दिशा है, कौन सी दिशा है? तो वो है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। याद रखेंगे, भारत में जो गर्मी होती है तो मानसून की सामान्यता जो दिशा होती है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व होती है। अगला कि आम्र वर्षा क्या है?
आम्र वर्षा क्या होता है? तो आम्र वर्षा जो है ये बिहार और बंगाल में मार्च अप्रैल में होने वाली वर्षा को हम आम्र वर्षा के नाम से जानते हैं, जो कि मार्च अप्रैल में होती है बिहार और बंगाल में। अगला कि मानसून शब्द अरबी भाषा के किस शब्द से बना है? अभी आपने जाना मानसून जो शब्द है वो अरबी भाषा का है, लेकिन जो अरबी भाषा के किस शब्द से बना है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मौसम शब्द से बना है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि हमारे देश की कृषि कृषि आधारित उद्योग एवं अन्य संबंधित आर्थिक पहलू किस पर निर्भर रहते हैं? तो आप सभी को भी मालूम होगा, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो जलवायु पर निर्भर रहते हैं, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि ग्रीष्म ऋतु में पवनें चलती हैं, यानी कि जो हवाएं गर्मी मौसम में चलती हैं वो कैसे चलती हैं, ठीक है, तो याद रखेंगे वो जल से स्थल की ओर चलती हैं, किससे? जल से स्थल की ओर, इसलिए सही उत्तर इसका बी नंबर होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि शीत ऋतु में पवनों यानी हवाओं का उद्गम कहाँ से होता है? याद रखेंगे कहाँ से होता है, स्थल से होता है, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि अंत, ठीक है, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण परिकल्पना किसने दी थी? तो यहाँ पर बहुत सारे विद्वानों के नाम हैं जो सही उसको आपको बताना होगा। फ्लोन ने दी थी, फ्लोन, ठीक है, फ्लोन एक प्रमुख विद्वान, इन्होंने ही दी थी अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण परिकल्पना, ठीक है। अगला कि फ्लोन के अनुसार मानसून की जननी है, यानी कि मानसून की माता, जननी का मतलब क्या होता है? माता, वो है वताग्र, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि या किसने कहा था कि मानसूनी पवनों यानी कि हवाओं की दिशा में मौसमी परिवर्तन तापीय कारणों से न होकर गृह, ठीक है, गृह वायु क्रम में व्यापारिक पवनों के पुनर्स्थापन का प्रतीक है। तो ये जो कहा था उनका नाम है, याद रखेंगे, फ्लोन ने ही कहा था, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि स्पेट किस देश का भूगोलवेत्ता है, यानी कि प्रमुख विद्वान है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के हैं। कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया देश के हैं। अगला प्रश्न है कि चक्रवात विभिन्न वायुपुंजों के मिलने पर बने वाताग्रों के कारण उत्पन्न होते हैं, यह किस भूगोलवेत्ता ने माना है? यानी भूगोलवेत्ता मतलब कि जो भूगोल के क्षेत्र में अपने विद्वान है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्पैट। ओके, अगला है कि उच्च स्तरीय वायु सं, ठीक है, संचरण होता है, वायु स्तरीय वायु, उच्च स्तरीय वायु संचरण जो होता है वो होता है जेट स्ट्रीम में। कब होता है? जेट स्ट्रीम में। अगला प्रश्न है कि जेट स्ट्रीम से संबंधित नहीं है कौन इसमें से? तो जेट स्ट्रीम से संबंधित जो विद्वान नहीं है उनका नाम है स्पैट। अगला प्रश्न है कि जेट स्ट्रीम चलती है, तो जेट जो स्ट्रीम है वो पश्चिम से पूर्व की ओर चलती है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि जेट स्ट्रीम किसके कारण दो शाखाओं में विभक्त हो जाती है, यानी जिसको हवा बोलते हैं, ठीक है, तिब्बत के पठार के कारण। किसके कारण? तिब्बत के पठार के कारण। आपने तिब्बत तो नाम सुना होगा, वहाँ के पठार के बारे में भी आपने कभी सुना जरूर होगा, ठीक है। बी एम फाइनल ईयर में है तो आप लोग समझे तो होंगे, ठीक है, सुनाते होगा। अगला क्वेश्चन है कि ला नीना की परिस्थितियां विकसित होने पर भारत के मानसूनों में क्या परिवर्तन होता है? तो भारत में मानसून क्या होता है? प्रबल होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, क्या होगा? प्रबल होगा। अगला प्रश्न है कि दक्षिणी प्रशांत महासागर में पेरू तट के निकट औसत से अधिक तापमान हो जाने को क्या कहते हैं? मतलब कि अधिक जब तापमान हो जाता है तो उस प्रोसेस को, उस चीज़ को हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको जानते हैं हम, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन दिए गए, जो सही उत्तर होगा उसे आपको टिक करना होता है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अल नीनो कहते हैं। क्या कहते हैं? अल नीनो। अगला प्रश्न है कि भारतीय अर्थव्यवस्था को मानसून का जुआ क्यों कहते हैं? भारतीय अर्थव्यवस्था को, ठीक है, मानसून का जुआ क्यों कहते हैं? तो इसका जो मुख्य कारण है वो ये है, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। भारत में मानसून पर जुआ खेला जाता है, या फिर भारत की कृषि एवं कृषि आधारित उद्योग मानसून पर निर्भर करते हैं, या फिर भारत में जुआ को सरकारी मान्यता प्रदान की हुई है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा तैंतालीस का कौन सा? ऑप्शन नंबर बी, भारत की कृषि एवं कृषि आधारित उद्योग मानसून पर निर्भर करती हैं, इसलिए कहा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि फ्लोन के अनुसार मानसून की उत्पत्ति कैसे होती है? तो फ्लोन जो प्रमुख विद्वान हैं इनके अनुसार जो मानसून की जो उत्पत्ति उत, मतलब कि उत्पत्ति है वो होती है वाताग्र के मिलने से, या फिर जेट स्ट्रीम के कारण, या फिर अल नीनो की उत्पत्ति के कारण, या फिर ला नीना की उत्पत्ति के कारण। तो याद रखेंगे मानसून की जो उत्पत्ति है वो जेट स्ट्रीम के कारण होती है, ये फ्लोन विद्वान ने कहा है। बी नंबर, सॉरी वाताग्र के कारण होता है, सॉरी वाताग्र के मिलने से है, वाताग्र के मिलने से होता है, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण परिकल्पना किसके द्वारा दी है या फिर किसके द्वारा दी गई है? कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर आप सभी को बताना है, क्योंकि यहीं पर लास्ट क्वेश्चन यही है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में 45 यानी करीब करीब 50 मान के चलते 45 क्वेश्चन है, लेकिन 50 मान के चलते तो 45 क्वेश्चन आज की इस वीडियो में मैंने आपको कवर कराए, जो कि एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। धीरे धीरे क्लासेज आप लोगों के समक्ष हम पेश कर रहे हैं। अभी 50-50 की सीरीज आ रही है, कुछ दिन में आपकी 100 क्वेश्चन की आएगी। बस इसी तरह आपकी एग्जाम की तैयारी होती रहेगी, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, पूरे सपोर्ट में हम हैं।
ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो इसको अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको अन्य वीडियो का भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नए वीडियो में, जय हिंद। एक बार वीडियो देखने से समझ में नहीं आएगा, कम से कम दो से तीन बार क्वेश्चन देखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे तो आएगा। ये बात हम पहले बता दे रहे हैं, वरना बाद में बोलें कि वीडियो देख लिया पर समझ में कुछ नहीं आया, तो कम से कम दो तीन बार वीडियो देखेंगे तभी आएगा, ठीक है। कोई भी चीज़ होती है एक बार में नहीं आती है, ये आप सभी को मालूम है। अगर एक बार में आ जाती तो आप एग्जाम में सौ में से सब करके आए, यानी जितने का पूर्णांक होता है उतने ही नंबर आप लोग लेकर आए, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। कुछ आप लोगों को बार बार रिपीट करके तैयारी करनी पड़ती है। जय हिंद।